अस्सलाम वालेकुम friends and welcome to my YouTube channel. आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम सीखेंगे कि DCA क्या होता है, dollar cost averaging जो है वो क्या होती है और हम कैसे जो है वो अगर मार्केट नीचे की तरफ जा रही है, आपकी बाइंग ऊपर होगी और नीचे की तरफ जा रही है, तो आप कैसे जो जल्दी रिकवरी कर सकते हैं और कैसे जो है वो ज़्यादा प्रॉफिट आप बना सकते हो जबकि मार्केट जो है वो नीचे भी जाती है। यानी कि मार्केट अब कोई भी कोइन है, बिटकॉइन है, इथीरियम है, तो वो स्ट्रेट ऊपर नहीं जाता, वो नीचे भी आता है, मज़ीद नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, इस तरह उसका फ्लो चल रहा होता है। तो आप जो है वो कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं कि जिन पर आप एंट्री लेकर प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, और अगर आप एंट्री लेते हो और वो एंट्री आपकी टॉप की बनती है और मार्केट वहाँ से गिर जाती है तो आप कैसे उसे प्रॉफिट गेन कर सकते हो। बहुत ही आसान सा मेथड आपको समझाऊंगा। आपने पहले भी अगर सुना है तो आप अगेन इसको सुन लीजिएगा, तो आपके बहुत से कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाएंगे और आसान लफ्ज़ों में आपको समझ आ जाएगी कि DCA जो है वो हम यूज़ कैसे करते हैं। वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक करें, साथ में अपने बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिलती रहें। और अगर आपने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, हमें वहाँ भी आप ज्वाइन कर लें, वहाँ भी आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ मिलती हैं जिनका आप फॉलो करते हुए अच्छा वाला प्रॉफिट जो है गेन कर सकते हैं। तो बात करते हैं कि आपके पास $100 की इन्वेस्टमेंट है, सपोज कर लें कोई टोकन जो है वो आप $10 की उसकी प्राइस चल रही है और आप यहाँ जो है वो एंट्री लेना चाहते हो उसके ऊपर, $10 उसकी अभी प्राइस है और आपके पास $100 है इन्वेस्टमेंट के लिए। आप क्या करते हो, आप यहाँ $25 जो है वो इन्वेस्टमेंट करते थे उसकी $10 की प्राइस पर। अब आपके पास $75 जो है वो सेपरेट पड़े हुए हैं और कॉइन में आपकी इन्वेस्टमेंट पड़ गई हुई है $25 की। प्राइस गिर जाती है और उस कॉइन की वैल्यू जो है वो $5 रह जाती है। अब आप क्या करोगे, मार्केट नीचे आ गई ना, $10 यहाँ थे, $5 नीचे आ चुकी है, तो अब आप क्या करोगे, अगेन $25 से उस कॉइन को बाय कर लोगे। एक आपकी बाइंग $10 पर हुई है उस टोकन की, एक आपकी बाइंग हुई है $5 पर उसकी। आपके पास अभी भी $50 जो है इन्वेस्टमेंट के लिए पड़े हुए हैं। अब आप जो है वो मज़ीद वेट करोगे, अपनी एनालिसिस बनाते हो, आपको पता चलता है कि भाई मज़ीद मार्केट डंप कर सकती है, आप वेट करते हो, मार्केट आ जाती है $1 पर। आप अगेन जो है वो आप क्या कहते हो कि मज़ीद इससे मार्केट नीचे नहीं जाएगी, इससे जो है वो इसका पुल बैक हो सकता है, तो मैं यहाँ जो है वो अपनी $50 की इन्वेस्टमेंट कर देता हूँ जिससे मेरी जल्दी जो है वो इसमें प्रॉफिट आ जाएगा ज़्यादा। तो अब आप क्या करोगे, $1 पर आप $50 की इन्वेस्टमेंट कर देते हो। टोटल आपकी $100 आपने एक जो है वो माइंड सेट बनाया था कि मैंने जो है वो इस टोकन में अपनी $100 की इन्वेस्टमेंट करनी है, तो आप जो है वो इस तरह उसमें $100 इन्वेस्ट कर देते हो। अब क्या होगा, जब उसकी $1 की इन्वेस्टमेंट यानी कि $1 प्राइस पर जो आपकी $50 की इन्वेस्टमेंट हुई है वो जब $5 पर पहुंचेगी $1 से $5 पर पहुंचेगी, $50 आपके $5 तक जब पहुंचेंगे तो आपकी लॉस की रिकवरी भी हो चुकी होगी जो कि आपने $10 से बाइंग की होगी, और ओवरऑल आप प्रॉफिट में आ चुके होंगे। फिर जब वो $5 से $10 पर पहुंचेगी तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट में आ चुके होंगे। तो आप ऐसे जो है वो DCA कर सकते हैं। आप हमेशा कभी भी आपने अगर क्रिप्टो में आप स्पॉट ट्रेडिंग कर रहे हैं तो कभी भी आपने एकदम से फ़ौरन ही कोई भी कॉइन आपको अगर नज़र आता है तो आप उसमें 100% इन्वेस्टमेंट उसी टाइम ना किया करें, आप 50% पहले कर दिया करें, उसके बाद वेट किया करें कि आपकी बाइंग प्राइस से भी अगर नीचे मिल जाता है तो आप अगेन उसमें बाइंग कर लें। और मोस्टली आपको हर कॉइन ऐसा मिल जाएगा कि अगर आपने उसको कहीं किसी भी प्राइस पर अगर आपने उसको बाय कर लिया तो वहाँ से नीचे आएगा ही आएगा, आपको एक बार मौका देगा ही देगा। मोस्टली कॉइन आपको मौका देंगे DCA करने का, तो आप अगेन उसमें एंट्री लें ताकि आपको ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट जो है वो मिल सके। I hope कि आपको ये शॉर्ट सी वीडियो में समझ आ गई होगी कि DCA कैसे करते हैं, और नेक्स्ट जो सिग्नल्स आपको मिलेंगे आप इसी तरह उसको फॉलो कीजिएगा, आपको अच्छा वाला प्रॉफिट जो है वो मिलेगा। चलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिएगा, दूसरे के साथ शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।